तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बालसम सुल्ताना इम्पेशंस बिजी लेजी। ये एक ही फ्लावर का नाम है, ज़्यादातर लोग इसे इम्पेशंस के नाम से जानते हैं। तो आज हम बात करेंगे Impatiens flower के बारे में, इसका केयरिंग कैसे करें, बेस्ट प्रोपगेशन टाइम कौन सा है और इसे कौन सा मौसम पसंद है और कौन सी जगह पर इसे रखना चाहिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। मैं इस वीडियो में इम्पेशंस के बारे में आपको फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा। सबसे पहले हम इसके जो पीले पत्ते हैं उसको रिमूव कर लेते हैं। आप जिस टाइप का भी प्लांट लगाए, चाहे वो ऑर्नामेंटल हो, सकुलेंट हो या किसी भी प्रकार के फ्लावरिंग प्लांट हो, अगर पत्ती पत्तियां पीली पड़ जाती है तो उसे निकालना ज़रूरी होता है। इम्पेशंस का प्लांट दूसरे प्लांट के मुकाबले बहुत ही सेंसिटिव होता है। इसके लीफ, फ्लावर, इवन स्टेम बहुत ही जल्दी टूट जाता है। तो ये बात ध्यान रखें, आप इसे जब भी दूसरे जगह पर शिफ्ट करें तो ध्यान से आराम से करें, क्योंकि हल्की सी हल्की प्रेशर भी प्लांट को डैमेज कर सकता है। मेरी मिट्टी यहाँ पर थोड़ा सा ड्राई है, लेकिन एक बात याद रखिए दोस्तों, इम्पेशंस को ड्राई मिट्टी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। स्पेशली अगर आप किसी गर्मी वाले इलाके पर रहते हैं तो अगर आपकी मिट्टी थोड़ा सा भी ड्राई हो जाता है तो ये प्लांट ज़्यादा दिन के लिए ज़िंदा नहीं रह सकता। जैसा कि आपने वीडियो में देख लिया, मेरा मिट्टी ड्राई होने के बावजूद ये प्लांट अभी तक ज़िंदा है। उसका एक रीज़न ये हो सकता है क्योंकि मैं जहाँ पर रहता हूँ वो ठंडी वाले इलाका है और यहाँ पर हमेशा बारिश होती रहती है, तो इसका एक रीज़न ये हो सकता है। लेकिन अगर आप गर्मी वाले इलाका पर रहते हो तो आपके ये प्लांट कभी भी सर्वाइव नहीं कर सकता अगर आपकी मिट्टी ड्राई है तो। तो इसीलिए इसका मिट्टी जितना ठंडा होगा, मिट्टी में जितना मॉइस्ट रहेगा, प्लांट के लिए उतना ही बढ़िया होगा। दूसरा पॉइंट, इसका बेस्ट प्रोपोगेशन टाइम कौन सा है और इसे किस तरीके से प्रोपोगेट किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको बता दिया, ये वाटर लविंग प्लांट है, तो अभी बारिश का मौसम है, जून जुलाई का मौसम है, ये बेस्ट टाइम होगा इसे प्रोपोगेशन करने के लिए और इसे प्रोपोगेट आप इसके कटिंग के थ्रू कर सकते हो। और तीसरा पॉइंट, इस पर एंट का बहुत ही जल्दी अटैक होता है, तो इसके लिए आप नीम ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हो। चौथा पॉइंट, आप इसे किस टाइप के मिट्टी पर लगा सकते हो। तो दोस्तों आंसर बहुत ही सिंपल है, आप इसे 30% compost, 70% normal garden soil और थोड़ा सा किसी भी प्रकार का फंगिसाइड्स को मिक्स करके इसका पोटिंग मिक्स बनाकर इस प्लांट को लगा सकते हो। और पांचवा पॉइंट, इस प्लांट को आप कैसे जगह पर रख सकते हो। ये प्लांट हीट टॉलरेट नहीं कर सकता है, तो आपको इसे हमेशा किसी ग्रीन नेट या बड़े पौधे के नीचे रखना चाहिए।
जहाँ से सिर्फ और सिर्फ ब्राइट लाइट मिले इसे, ना कि डायरेक्ट सनलाइट। और इस प्लांट के सबसे बड़े एडवांटेज ये है कि ये प्लांट एक पेरेनियल प्लांट है। अगर आपने थोड़ा सा धूप और पानी पर ध्यान दिया तो बारह मासी ये प्लांट आपके साथ रहेगा, सालों साल आपको फूल खिला कर देगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप इम्पेशंस के ऊपर आपको जानकारी मिली होगी। Thanks for watching garden green.